बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा विपरीत परिस्थितियों में जो निर्माण कार्य किए जा रहे हैं, जम्मू कश्मीर के सांबा जिला में जाकर के रक्षा मंत्री ने उनका हौसला बढ़ाया और तमाम परियोजनाओं का उद्घाटन किया, शिलान्यास किया। इसी क्रम में देवक ब्रिज, ध्यान रखिएगा देवक पुल के बारे में पूछ सकता है, ये पुल अक्सर चर्चा में रहता है क्योंकि पाकिस्तान के साथ जो भारत का बॉर्डर है जम्मू कश्मीर का, सांबा जिला के पास लगभग तीन किलोमीटर की दूरी पर पाकिस्तान बॉर्डर से ये स्थित है ब्रिज, और 1971 की लड़ाई में काफ़ी चर्चा में रहा था ये। तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने देवक ब्रिज का निर्माण किया है एक मजबूत सुरक्षा तंत्र के रूप में। देवक नदी पर जम्मू कश्मीर पर यह ब्रिज बनाया गया है। रक्षा मंत्री द्वारा इसका उद्घाटन किया गया और इसका उद्घाटन करने के साथ साथ रक्षा मंत्री ने न्योमा, जो कि लद्दाख में है, वहां पर दुनिया के सबसे ऊंचे फाइटर एयरफील्ड का शिलान्यास भी किया। दुनिया का सबसे ऊंचा फाइटर एयरफील्ड बनने का जो मकसद है, जो इसकी उपयोगिता है, इसका महत्व है, इस बात से पता चल सकता है कि चाइना की जो गवर्नमेंट है लगभग 10 से 15 दिन इस पर चर्चा की है, वहाँ की मीडिया ने इस पर 10 से 15 दिन चर्चा की है। तो आप समझ सकते हैं कि इतनी ऊंचाई पर जाने का जो हमारा एक कमज़ोर पक्ष हो सकता था युद्ध के समय या युद्धकालीन परिस्थितियों के समय, उन्नीस सौ बासठ में जिसका खामियाजा हमें भुगतना पड़ा था, ये तैयारियां कितनी महत्वपूर्ण हैं उन सब दृष्टि से। जयपुर बांध सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन 14 सितंबर को अर्थात कल उपराष्ट्रपति के द्वारा किया जाएगा। पूछेगा बांध सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ या आयोजन कहाँ हुआ? जयपुर, राजस्थान में। विराट कोहली और केएल राहुल ने पाकिस्तान के खिलाफ जो एशिया कप में मैच था इसमें 233 रन की साझेदारी की और इसके साथ ही एशिया कप के अभी तक जितने संस्करण हुए हैं उन सब में अगर देखा जाए तो इतिहास की सबसे लंबी साझेदारी एशिया कप की रही है, 233 रन की पाकिस्तान के अगेंस्ट। इसके साथ ही भारत ने पाकिस्तान को 228 रन से हराया, जो कि वनडे क्रिकेट अर्थात 50 ओवर के मैचों में भारत की अब तक पाकिस्तान पर जो है सबसे बड़ी जीत ये है। डाटा, एक डाटा निकल कर आया है सामने, जो पिछले लोकसभा इलेक्शन हुए उसमें जो हलफनामा दिया गया था और राज्यसभा के जो सांसद हैं उनके जो हलफनामे हैं, इनको देखा जाए तो वर्तमान में संसद के सात सौ तिरसठ सदस्यों में से 306 सदस्य अर्थात लगभग 40% सदस्य ने अपने खिलाफ आपराधिक मामले होने की घोषणा की है। तो यह मुख्य परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण आंकड़ा है, लिख सकते हैं कि सात सौ तिरसठ सदस्यों में से 40% के खिलाफ आपराधिक मामले हैं।
इनमें से 25 प्रतिशत सांसदों पर गंभीर आपराधिक मामले हैं। तो ये आप लिख सकते हैं, जो राजनीति का अपराधीकरण टॉपिक आता है या फिर निबंध में लिखते हैं, ये आंकड़ा देंगे तो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। SAFF under under 16 football tournament ये भूटान में आयोजित हुआ, ध्यान रखिएगा। इसमें भारत ने बांग्लादेश को हराकर टूर्नामेंट जीत लिया। नई दिल्ली, यहाँ भारतीय राष्ट्रपति के द्वारा किसानों के अधिकारों पर प्रथम वैश्विक संगोष्ठी का उद्घाटन किया गया। किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। कहाँ पर? नई दिल्ली में। मत्स्य सिक्स थाउज़ेंड क्या है? तो गहरे समुद्र के अध्ययन के लिए लगभग 6000 फीट की गहराई तक अध्ययन करने के लिए भारत का पहला समुद्रयान है जो कि तैयार हो गया है। तो मत्स्य सिक्स थाउज़ेंड इसका नाम है। गहरे समुद्र के अध्ययन के लिए भारत का पहला समुद्रयान है ये, जो अब बनके तैयार हो गया है। इसको तैयार किसने किया है? तो महासागर, जो राष्ट्रीय महासागर प्रौद्योगिकी संस्थान है, और यस, इसरो के द्वारा इसको तैयार किया गया है। इसरो ने हाल ही में चंद्रयान और आदित्य एल भेजा है और मत्स्य सिक्स थाउज़ेंड भी जाने के तैयार है। छः हज़ार अगर पूछेगा तो क्या है? सिक्स थाउज़ेंड मतलब सॉरी, ये सिक्स थाउज़ेंड मीटर है, ध्यान रखिएगा, लगभग बीस हज़ार ये फीट होता है। छः हज़ार मीटर की गहराई में जाकर के अन्वेषण ये करेगा। तो भारत का पहला समुद्रयान ये होगा। दिल्ली क्या है? तिमोर लेस्ते की राजधानी है, नाम है दिल्ली, याद रखिएगा, क्योंकि अभी हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री ने जो जकार्ता में इंडोनेशिया में बीसवें आसियान भारत शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए गए थे, यहाँ पर घोषणा की कि भारतीय दूतावास खोला जाएगा कहाँ? दिल्ली में। और दिल्ली क्या है? तिमोर लेस्ते की राजधानी है। तिमोर लेस्ते ये दक्षिण पूर्वी एशियाई देश है। वरुण तेईस, तो वरुण तेईस क्या है? भारत फ्रांस द्विपक्षीय नौसैन्य अभ्यास का इक्कीसवां संस्करण है, जो कि अरब सागर में आयोजित हुआ। अब यहाँ पे देखिए, ये तेईस से ये इक्कीस है, अंतर क्या है? ये तेईस जो है 2023 वर्ष को बताता है और इक्कीसवां संस्करण ये अलग है, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा अगर स्टेटमेंट आ जाएगा इस तरह का। तो देखिए, भारत और फ्रांस के बीच जो अन्य सैन्य अभ्यास होते हैं, नौसैन्य अभ्यास वरुण होता है, डेजर्ट नाइट 21 और गरुड़, ये सभी वायु अभ्यास हैं, और शक्ति ये सैन्य अभ्यास है, भारत और फ्रांस जिसमें हिस्सा लेते हैं। सबमरीन नंबर 841 काफी चर्चा में है। उत्तर कोरिया द्वारा अभी प्रस्तुत की गई उसकी पहली परिचालित सामरिक परमाणु हमला पनडुब्बी है। चीन ने एक समय उत्तर कोरिया को ये पनडुब्बी दी थी, इस तरह की पनडुब्बियाँ दी थी, उसी को विकसित करके सबमरीन नंबर 841 उत्तर कोरिया ने बना लिया है। यूएस ओपन ग्रैंड स्लैम 2023 जो टेनिस टूर्नामेंट है, पुरुष एकल का जो खिताब जीता नोवाक जोकोविच सर्बिया के खिलाड़ी हैं। चौथा यूएस ओपन खिताब है इनका और चौबीसवां रिकॉर्ड ग्रैंड स्लैम खिताब है। अभी तक सबसे ज़्यादा तेईस जो है सेरेना विलियम्स ने जीते थे। अब नोवाक जोकोविच ने उनको पछाड़ दिया है सेरेना विलियम्स को। 24 ग्रैंड स्लैम जीत लिए हैं। ध्यान रखिएगा कि इसके पहले मार्गरेट कोर्ट ने भी 24 ग्रैंड स्लैम जीते हुए हैं, लेकिन ओपन एरा में उन्होंने नहीं जीते थे। ओपन एरा की जो शुरुआत हुई थी टेनिस में उन्नीस सौ अड़सठ से हुई थी। तो ओपन एरा में सर्वाधिक खिताब जीतने वाले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? नोवाक जोकोविच। अगर एक और जीत जाते हैं तो सर्वकालिक सबसे ज़्यादा खिताब जीतने वाले ये बन जाएँगे। महिला एकल में अभी चर्चित बहुत खिलाड़ी हैं कोको गा कोको गॉफ। ये यूएसए की 19 वर्ष, मात्र 19 वर्ष की टेनिस खिलाड़ी हैं। महिला वर्ग में इन्होंने आर्यना सबालेंका जैसे मज़बूत प्रतिद्वंदी को हरा करके अपना पहला यूएस ओपन या ग्रैंड स्लैम खिताब जीत लिया। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।